एक बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम सभी बच्चों, बड़ों, बूढ़ों सबके साथ रहती है कि भूख नहीं लगती है उनको। तो भूख ना लगने की वजहों के बारे में बात करेंगे तो स्टार्टिंग फ्रॉम नॉर्मल किसी का मूड नहीं है या कोई तनाव में है या किसी का पेट मतलब कोई इन्फेक्शन हो गया से लेकर के कैंसर तक, बहुत सीरियस बीमारियों तक, सभी बीमारियों में कहीं ना कहीं भूख ना लगने की दिक्कत हो सकती है। लेकिन अगर हम जनरल तौर पे बात करते हैं कि जो पेशेंट हमारे पास आते हैं कि भूख नहीं लग रही है, तो किसी न किसी बीमारी से उनको अंडरलाइंग डिजीज़ ज़रूर होती है। तो अगर किसी को लंबे समय तक भूख नहीं लग रही है और ख़ास करके साथ में उसका वज़न कम होता जा रहा है, ये एक बहुत ही ख़राब साइन है, एक रेड अलर्ट साइन है। अगर ऐसा कुछ होता है तो अपने तुरंत किसी चिकित्सक से मिल करके अपनी जांचें कराएं और जो अन्य बीमारियों को रूल आउट करके इसका पूरी तरीके से उपचार करें। लेकिन सामान्यतः जो किसी को कोई बीमारी नहीं आती है, मान लीजिए आपने डॉक्टर के पास गए और उसमें आपको लग, कोई बीमारी नहीं आई इस तरह की और फिर भी भूख नहीं लग रही है, तो सबसे अच्छा तरीका होता है कि अपना टाइम सेट करें, एक टाइम के हिसाब से खाना खाएं। आप जैसे सुबह नाश्ता आठ बजे करते हैं तो कोशिश करिए कि आधे घंटे के अंतराल पे नाश्ता कर लीजिए। खाना बारह बजे खाते हैं, एक बजे खाते हैं, जो भी आपका टाइमिंग है तो उस समय ही खाएं। और जो रात का डिनर है वो भी अपने टाइम से लें। बीच का जो टाइम है, जो बीच में जो थोड़ा बहुत बाहर का खा लेते हैं, कुछ चाय पी लिया या बिस्किट खा लिया या कुछ भी छोटा मोटा खाते हैं, ये ना खाएं। अपने टाइम पे कुछ दिन तक अगर आप पंक्चुअल रहेंगे कि आप इसी बीच में खाना खाएंगे, भूख नहीं लगती है तब भी आप इसी टाइम पे खाइए और बीच का खाना स्किप करिए जो आप ले रहे थे बाहर की चीज़ें छोटी छोटी। और तो इसकी इस कुछ दिन करने से आपको लगने लगेगा कि हाँ, आपको अपने टाइम पे भूख लग जाती है। और अगर कुछ लोग अगर घरेलू नुस्खों की नुस्खों की बात करेंगे तो जो कह लीजिए कि मिठाई मीठी चीज़ें हैं एपेटाइज़र का काम करती हैं, और सूप कुछ लोग पीते हैं वो भी एपेटाइज़र का काम करता है। इसके अलावा डाइजेस्टिव एंजाइम की कुछ ओवर द काउंटर सिरप्स आती हैं, वो आप ले सकते हैं जो आपको भूख बढ़ाने में मदद करेंगी।